आइए सुनते हैं Percy Jackson and the Titan Curse का एक्सप्लेनेशन मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी शुरू होती है जब पर्सी, थालिया और एनाबेथ पर्सी की मॉम के साथ वेस्टोवर हॉल जा रहे हैं। ग्रोवर ने दो ऐसे बच्चे स्पॉट किए हैं जो डेमी गॉड्स या हाफ ब्लड्स लग रहे हैं, यानी उनके माता पिता में से कोई एक ग्रीक गॉड है। ये दो बच्चे हैं बियांका और निको। बियांका लगभग 12 साल की है और निको उससे छोटा है। वेस्टोवर हॉल एक काले ग्रेनाइट से बनी बड़ी सी इमारत है, जिसे देखकर नेगेटिविटी लगती है। एनाबेथ पर्सी से काफ़ी समय से नहीं मिली। आपको याद दिला दें कि अगर आपने Percy Jackson सीरीज का part one Percy Jackson and the Lightning Thief और part two Percy Jackson and Sea of Monsters का एक्सप्लेनेशन नहीं सुना तो पहले उसे सुन लें, जिससे आप इस स्टोरी से अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में है। चलिए कहानी में आगे बढ़ते हैं। एनाबेथ बताती है कि उसके पिता सैन फ्रांसिस्को शिफ्ट हो गए हैं, पर वो वहाँ नहीं जा सकती। पर्सी को समझ में नहीं आता कि आखिर क्यों हाफ ब्लड्स का सैन फ्रांसिस्को जाना सेफ नहीं है। वेस्टोवर हॉल अंदर से काफ़ी बड़ा होता है। उसकी दीवारों पर युद्ध के झंडे और शस्त्र लगे हैं, एंटीक राइफल्स और बहुत कुछ। वेस्टोवर हॉल एक मिलिट्री स्कूल था, पर पर्सी को वहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा। कुछ बहुत खतरनाक घटने की आशंका लग रही है। वहाँ उसकी मुलाकात वहाँ के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर थॉर्न से होती है। उन्होंने मिलिट्री यूनिफॉर्म पहनी थी और उनकी एक आंख भूरी और दूसरी नीली थी। वहाँ उन्हें ग्रोवर मिलता है और वे सारे अंदर हॉल में जाते हैं, जहाँ वो हाफ ब्लड्स बच्चे भी थे। पर यह सब एक चाल होती है। अचानक ये दोनों बच्चे पार्टी के बीच से गायब हो जाते हैं और पर्सी देखता है कि डॉक्टर थॉर्न उन्हें घसीटते हुए पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। वह अकेले ही उनका पीछा करता है और डॉक्टर थॉर्न पर्सी को भी पकड़ लेते हैं। वो बहुत ताकतवर था और असल में डॉक्टर थॉर्न एक मॉन्स्टर था। वो एक मैंटीकॉर था, यानी सर से इंसान और बाकी बदन के हिस्से से शेर की तरह। उसकी पूंछ से नुकीले भाले निकल रहे थे, जिससे पर्सी घायल हो जाता है। वो बियांका, निको और पर्सी को लेके एक चट्टान के किनारे आता है और वह पर्सी को कहीं भेजने की बात कर रहा था।
पर्सी मन ही मन ग्रोवर को बुलाता है, क्योंकि पर्सी और ग्रोवर एक दूसरे की मन की बात सुन लेते हैं। तभी वहां ग्रोवर, एनाबेथ और थालिया आते हैं और इन सब के बीच में युद्ध शुरू हो जाता है। तभी वहां पर्सी को पकड़ने के लिए मॉन्स्टर्स के भेजे हेलीकॉप्टर्स आ जाते हैं। इन सबसे लड़ना पर्सी और उसके दोस्तों के लिए बहुत मुश्किल होता जा रहा था। तभी वहां उनकी मदद को जंगल की हंटर्स आ जाती हैं। ये वन में रहने वाली देवी आर्टेमिस हैं और इनके साथ ही इनकी हंटर्स भी हैं। आर्टेमिस बहुत शक्तिशाली होती हैं और वो डॉक्टर थॉर्न को हरा भी देती है। पर यहाँ एनाबेथ से गलती हो जाती है और डॉक्टर थॉर्न एनाबेथ को लेकर जाने कहाँ गायब हो जाता है। सारे एनाबेथ को बहुत ढूंढते हैं पर उसका कोई पता नहीं चलता। आर्टेमिस बारह साल की लड़की होती है और उसकी हंटर्स भी लगभग इसी उम्र की थी। एक बार आर्टेमिस अगर हंटर बन जाए तो उसकी उम्र वहीं रुक जाती है। ऐसी ही एक बहादुर हंटर है जोई नाइटशेड। ये उनकी लेफ्टिनेंट है। वह दिखती तो सिर्फ बारह वर्ष की है, पर वह दो हजार सालों से एक हंटर है। एक बार हंटर बनने की शपथ लेने से वो कभी भी शादी नहीं कर सकती, ना ही किसी लड़के से प्यार कर सकती हैं। एनाबेथ भी ऐसी ही एक हंटर बनना चाहती थी। अब आर्टेमिस पर्सी से पूछती है कि डॉक्टर थॉर्न उससे क्या पूछ रहे थे, जिससे पता चलता है कि वो किसी जनरल की बात कर रहा था और पर्सी को सबक सिखाना चाहता था। यह सुनते ही जोई का चेहरा पीला पड़ जाता है। वह कुछ कहने वाली होती है पर आर्टेमिस उसे चुप करा देती है और उस मॉन्स्टर को मारने का निश्चय करती है। वह अपनी हंटर्स को सुरक्षित रखना चाहती है, इसलिए वह उन्हें पर्सी के साथ वापस कैंप भेजने को कहती है और आर्टेमिस अकेले ही आगे चढ़ने का निर्णय लेती है। बियांका और निको भी पहली बार कैंप जा रहे थे। बियांका बताती है कि उसे भी आर्टेमिस ने हंटर बनने का प्रपोजल रखा है। अगर वह हंटर बनने का निश्चय लेती है तो उसे आजीवन कुंवारी बने रहने का वचन लेना होगा और इसके साथ ही वह अमर भी हो जाएगी और वह जिस उम्र की है ता उम्र उसी उम्र की रहेगी। पर्सी नहीं चाहता कि बियांका इतना बड़ा निर्णय इतनी जल्दीबाजी में ले, पर बियांका प्लेज लेके आर्टेमिस की हंटर बन जाती है। पर्सी को इस बात से आश्चर्य हो रहा था कि किस तरह वह अपने भाई निको के बारे में नहीं सोचकर सिर्फ अपने ही बारे में सोच रही थी, पर पर्सी कुछ कर नहीं पाता। आर्टेमिस अपने जुड़वा भाई अपोलो को बुलाती हैं और ये दोनों भी ज़्यूस की संतान थे। इस तरह से थालिया भी उनकी हाफ सिस्टर थी।
अपोलो यानी कि सूर्यदेव, जो अपने रथ पर सवार सूर्य को चलाते हैं। ऐसा पर्सी ने पौराणिक कथाओं में सुना था। पर जब अपोलो वहां पहुंचते हैं तो वह एक रेड मैजरेटी कार में आते हैं जो बहुत चमक रही थी। अपोलो उतरते हैं तो वह एक सत्रह अठारह साल के युवक थे, जिसके चेहरे पर मधुर मुस्कान थी और शरीर सुडौल था। वह थालिया को अपनी छोटी बहन कह के बुलाते हैं और उसे गाड़ी चलाकर कैंप तक जाने को कहते हैं। पर थालिया इतनी ऊंचाई पर गाड़ी चलाने से डर रही थी। असल में थालिया को ऊंचाई से डर लगता था, पर क्योंकि वो ज़्यूस की संतान थी, जो कि आकाश के देवता हैं, तो वह यह बात सबको बताने से डरती थी कि कहीं उसका मजाक ना बन जाए। निको और बियांका के लिए सब कुछ बिल्कुल अनोखी बात थी और उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं था। सारे हाफ ब्लड्स कैंप पहुंच जाते हैं। एनाबेथ के गायब होने से पर्सी बहुत परेशान था और वो गॉड डायनोसियस यानी मिस्टर डी से क्वेस्ट पर जाने की इजाज़त मांगता है, जिससे कि वो एनाबेथ को ढूंढ सके। पर मिस्टर डी इस बात पर सीरियस नहीं होते। तभी वहां एक और घटना घटती है। पर्सी को सपना आता है कि एनाबेथ किसी अंधेरी जगह पर फंसी हुई है और वहां ल्यूक भी है। एनाबेथ खतरे में थी और उसी रात जोई को भी एक सपना आता है कि उसकी देवी आर्टेमिस कहीं कैद है और जंजीरों से जकड़ी हुई है। पर्सी को जब ये बात मालूम पड़ती है तो वो और अधिक परेशान हो जाता है। वह अपना भविष्य जानना चाहता था, इसलिए वह ऊपर की मंजिल पे जाता है जहां ओरेकल थी जो भविष्यवाणी करती थी। वह एक ममीफाइड औरत थी। पर जब पर्सी वहां पहुंचता है तो वह जानकर चौंक जाता है कि ओरेकल उस रूम में थी ही नहीं। पर्सी अब समझ नहीं पा रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। अगले दिन कैंप में कैप्चर द फ्लैग का आयोजन होता है, जो हर वर्ष होता था। पर ना ही हंटर्स और ना ही पर्सी को इस बात का जोश था। और कैप्चर द फ्लैग में ही थालिया और पर्सी की लड़ाई हो जाती है, जिसे देख के कायरॉन बहुत परेशान हो जाते हैं। लेकिन तभी जंगलों की ओर से कुछ आता दिखाई देता है। वो ओरेकल थी। सभी उसे देख के आश्चर्यचकित हो जाते हैं, क्योंकि ओरेकल कभी ऊपरी मंजिल से अपना कमरा छोड़कर कहीं नहीं गई थी। वह एक पत्थर पे बैठ जाती है और जोई को देखकर कहती है कि उसे क्या जानना है। जोई उससे आर्टेमिस के बारे में पूछती है। तब ओरेकल एक भविष्यवाणी करती है।
पांच लोग पश्चिम की तरफ जाएंगे, जहां पर गॉडेस बेड़ियों से जकड़ी हुई। उसमें से एक रेगिस्तान में गुम हो जाए। ओलंपस की अशांति का जो कारण है वो अपना रास्ता खुद दिखाए। हंटर्स और कैंपस एक साथ आगे बढ़ें। टाइटन के श्राप का बोझ एक को उठाना पड़े और अंत में एक की मृत्यु अपने ही पेरेंट के हाथों हो जाए। ये भविष्यवाणी सुनकर सब परेशान हो जाते हैं और क्वेस्ट पे जाने के लिए पांच लोगों का चयन होता है, जिसमें से तीन हंटर्स और दो कैंपर्स थे। हंटर्स में जोई, बियांका और फोब का चयन होता है और कैंपर्स में थालिया और ग्रोवर। पर्सी को क्वेस्ट पे जाने की इजाज़त नहीं मिलती। वह एनाबेथ के लिए बहुत परेशान था क्योंकि वह उसे बहुत पसंद करने लगा था। उसी रात पर्सी के टेंट में आहट होती है और उससे मिलने ब्लैक पेगासस आता है, यानी उड़ने वाला घोड़ा। वह पर्सी को बताता है कि समुद्र में कोई खतरे में है और उसे पर्सी की मदद की ज़रूरत है। पर्सी एनाबेथ की इनविजिबल कैप और अपनी तलवार लेके चला जाता है। पर्सी जब समुद्र में जाता है तो समुद्र की गहराइयों में उसे एक हेवनली क्रीचर दिखता है जो मछली के जाल में फंस गया था। उसका ऊपरी शरीर तो गाय के समान था और निचला भाग सांप की तरह। पर्सी उसे काहू सरपेंट बुलाता है और उसका नाम बेसी रख देता है। वो बहुत मुश्किल से उसे बचा पाता है। बेसी अपनी भोली भूरी आंखों से पर्सी को धन्यवाद देती है। उधर कैंप में फोब किसी कारणों से बीमार पड़ जाती है और क्वेस्ट पे जाने लायक नहीं रहती। जब पर्सी वापस लौटता है तो देखता है समुद्र तट के एक तरफ एक खंबे के पीछे निको छुपा हुआ है और वह छुपकर बियांका और जोई की बातें सुन रहा है। वह अपनी बहन के लिए बहुत चिंतित है क्योंकि वह अभी नई नई हंटर बनी है और उसे ठीक से लड़ना भी नहीं आता। वह पर्सी से कहता है कि वह एनाबेथ की इनविजिबल कैप पहन के उनका पीछा करे और बियांका की रक्षा करे। पर्सी नहीं जानता था कि ये क्वेस्ट कितना खतरनाक साबित होने वाला था और ना चाहते हुए भी वह निको को बियांका की रक्षा करने का वचन दे देता है। जोई, बियांका, ग्रोवर और थालिया चारों एक गाड़ी से पश्चिम की ओर चल देते हैं और पर्सी पेगासस यानी उड़ने वाले घोड़े से उनका पीछा करता है।
उड़ते हुए पर्सी एक बिल्डिंग के पास पहुंच जाता है। उसका घोड़ा ब्लैक जैक अचानक से रुक जाता है, मानो किसी चीज़ ने उसके पैर पकड़ लिए हों। कोई चीज़ सांप की तरह उसके पैरों से लिपट जाती है। तभी मिस्टर डी यानी गॉड डायनोसियस वहां प्रकट होते हैं और पर्सी को बिना इजाज़त क्वेस्ट पे जाने का कारण पूछते हैं। वो बहुत गुस्से में थे। पर्सी उन्हें बताता है कि उसका जाना बहुत ज़रूरी है। तब वे पर्सी को एरियांड्रे के बारे में बताते हैं। वह एक खूबसूरत प्रिंसेस थी और पोसाइडन के बेटे थीसियस से प्रेम कर बैठी, पर थीसियस ने उसे धोखा दे दिया और उसे छोड़ दिया। तब डायनोसियस ने उसे सहारा दिया और जब एरियांड्रे की मृत्यु हो गई तब गॉड डायनोसियस ने उन्हें अपनी अमर पत्नी बनाकर ओलंपस में रखा और आज भी वो इंतज़ार कर रही हैं कि कब डायनोसियस अपनी सजा पूरी करके ओलंपस वापस आएंगे। इसलिए शायद मिस्टर डी पर्सी पर भी भरोसा नहीं करते। उनका मानना है कि हीरोज़ कभी नहीं बदलते और उनकी फितरत धोखा देने की ही होती है। भविष्यवाणी के अनुसार कम से कम दो लोगों की मृत्यु होना निश्चित है और अगर उनमें से एक पर्सी होता है तो भी डायनोसियस को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर वे चुटकी बजाकर गायब हो जाते हैं। पर्सी अपने आगे का सफ़र जारी रखता है और ब्लैक जैक उसे वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट पे उतार देता है। जोई ने पास में ही अपनी वैन पार्क की थी। ब्लैक जैक वापस कैंप चला जाता है। पर्सी जोई का पीछा करना चाहता है, तभी वहां एक ग्रे कलर की वैन रुकती है जिसमें से एक मिलिट्री सूट पहने आदमी उतरता है। पर्सी ने एनाबेथ की इनविजिबिलिटी कैप पहन रखी थी जिससे कोई उसे देख नहीं पा रहा था। जब वह आदमी पलटता है तो पर्सी उसे देख के चौंक जाता है। वो तो डॉक्टर थॉर्न था, वही मॉन्स्टर मैंटिकोर जो एनाबेथ को किडनैप करके गायब हो गया था। पर्सी उसका पीछा करने लगता है। डॉक्टर थॉर्न चुपचाप से पर्सी के दोस्तों का पीछा कर रहा था। फिर ग्रोवर एक साइंस म्यूजियम के अंदर चला जाता है, पर डॉक्टर थॉर्न वहां नहीं जाता। ना जाने क्यों वो हिस्ट्री म्यूजियम के अंदर जाता है। पर्सी भी उसके पीछे जाता है। हॉल के अंदर का नज़ारा बड़ा डरावना था। वहाँ कई मॉन्स्टर्स थे और वहाँ पर एक जनरल भी था जिसे डॉक्टर थॉर्न झुककर सलाम करता है और बताता है कि वो सब यहाँ आ चुके हैं। वहाँ ल्यूक भी था। वो जनरल बहुत ही लंबा और डरावना था और उसके सामने डॉक्टर थॉर्न एक छोटे बच्चे जैसा लग रहा था। वो सारे प्लान करते हैं कि थैलिया को किसी तरह ग्रुप से अलग करना है और फिर उस पर अटैक करना है। पर्सी इनविजिबिलिटी कैप लगाकर ये सब देख रहा था।
तभी वहां मौजूद एक गार्ड एक शेर का दांत अपने पॉकेट से निकालता है और उसे मिट्टी में डाल देता है और देखते ही देखते वो कंकाल का रूप लेके बड़े होने लगते हैं। उन पर मांस चढ़ जाती है और मॉडर्न कपड़े पहन लेते हैं। वो बहुत डरावने थे। वो एक स्केलेटन सेना बन जाते हैं। वो आसानी से पर्सी को देख सकते थे और वो पर्सी की तरफ झपटते हैं। पर्सी बड़ी मुश्किल से वहां से भागता है। बाहर आके वो अपने इनविजिबिलिटी कैप उतारता है और उसके सारे दोस्त ग्रोवर, बियांका, थालिया और जोई उसे देख के आश्चर्य में पड़ जाते हैं। वह उन्हें बताता है कि वो सब बहुत बड़े खतरे में हैं। ग्रोवर को किसी मॉन्स्टर के आसपास होने का आभास होता है। तभी पीछे से एक बहुत बड़ा सा मॉन्स्टर जो देखने में शेर जैसा था उन पर हमला कर देता है। उसका नाम नेमियन लायन था। उसके दांत स्टील जैसे थे और उसके बदन के फर भी स्टील की तरह थे। उसे हराना लगभग नामुमकिन था। तभी पर्सी देखता है कि जब वह शेर दहाड़ता था तब उसके मुंह के अंदर का हिस्सा मेटल का नहीं था, वो तो स्किन थी। अगर उसका मुंह खुला रखा जा सके तो तीरों से हमला करके वह मर सकता है। पर्सी एक शॉप से फ्रोजन स्पैगेटी और आइसक्रीम स्टिक्स उठाता है। जब वह शेर दहाड़ने के लिए मुंह खोलता है तो पर्सी उस स्टिक को उसके मुंह में फंसा देता है। अब बियांका, जोई और थालिया तीरों से उस पर हमला कर देती हैं और वह नीमियन लायन वहीं गिर के मर जाता है। पर खतरा भी टला नहीं था, क्योंकि वो स्केलेटन की सेना जो कुछ देर पहले ही बनी थी वो उन्हें सूंघते हुए वहां पहुंच जाती है और वह नीमियन लायन मरकर गायब हो जाता है और पीछे उसकी खाल रह जाती है। सारे उस खाल को पर्सी को दे देते हैं। जैसे ही पर्सी उसे छूता है वह एक सॉफ्ट सा कोट बन जाती है जो पर्सी पहन लेता है। वो सारे वहां से भागते हैं। जब वे बाहर आते हैं तो मॉन्स्टर के हेलीकॉप्टर्स उन्हें मारना के लिए आ गए थे। अब वे सारे सबवे जाते हैं और ट्रेन के टिकट्स लेके अलेक्जेंड्रिया के लिए निकल पड़ते हैं। पर यहाँ बियांका एक बड़ी अजीब सी बात कहती है। वो कहती है कि जब वह छोटी थी और अपनी मॉम के साथ घूमने आती थी तब सबवे बना ही नहीं था। सबको इस बात पे बहुत आश्चर्य होता है क्योंकि बियांका सिर्फ बारह साल की थी और सबवे बने तो सालों बीत चुके थे। ये सारे कई बार ट्रेन बदलते हैं जब तक हेलीकॉप्टर्स इनका पीछा करना नहीं छोड़ देते। थालिया बार बार अपने पिता ज़्यूस से मदद मांगती है कि आकाश से बिजली गिर जाए और हेलीकॉप्टर्स उनका पीछा करना छोड़ दें, पर ऐसा कुछ नहीं होता। ये सारे आखिरी स्टेशन पहुंच जाते हैं। बाहर एक पुराना इंडस्ट्रियल एरिया था जहां पर एक बेघर आदमी आग सेक रहा था। ठंड जोरों की थी। ये सारे वहीं खड़े हो जाते हैं। तभी वह आदमी इन्हें बताता है कि थोड़ी देर बाद एक मालगाड़ी आने वाली है। तभी वहां एक मालगाड़ी आ भी जाती है जो ऑटोमोबाइल्स को लेकर आगे जा रही थी, उस पर कई कार्स रखी हुई थी। ट्रेन का नाम था सन वेस्ट लाइन। वो ट्रेन पश्चिम की ओर जा रही थी जहां उन्हें जाना था। सभी बहुत खुश हो जाते हैं और उस बेघर आदमी को धन्यवाद देना चाहते हैं, पर वो वो तो गायब हो गया था। दरअसल वो अपोलो था, ज़्यूस का बेटा, थालिया का भाई, सूर्यदेव। वह उनकी मदद करके चला गया। सभी उस ट्रेन पर लदी कार्स पर बैठ जाते हैं और सैन फ्रांसिस्को की तरफ चल देते हैं। पर सैन फ्रांसिस्को में ऐसा क्या था जो हाफ ब्लड्स को वहां जाने से रोकता था या पर्सी अभी भी नहीं जानता। थालिया पर्सी को बताती है कि सैन फ्रांसिस्को में माउंटेन ऑफ डिस्पेयर है और टाइटन्स के मैजिक का कुछ अंश अभी भी वहाँ है जो मॉन्स्टर्स को अपनी ओर आकर्षित करता है। पर इससे ज़्यादा पर्सी को कुछ नहीं बताया जाता। थालिया ल्यूक के साथ बिताए अच्छे दिन याद करती है, जब थालिया, ल्यूक और एनाबेथ महीनों भटकने के बाद कैंप पहुंचे थे और थालिया मरकर पेड़ बन गई थी। तभी पर्सी को अपनी कार में कोई बैठा दिखता है। वह वही बेघर आदमी था, अपोलो। वह पर्सी को बताता है कि जब वे सैन फ्रांसिस्को पहुंचे तो वहां वे नीरियस नाम के एक बूढ़े आदमी से मिले। वह बहुत कुछ जानता है। ट्रेन से उतर के वे सारे एक माउंटेन के पास पहुंच जाते हैं। वो न्यू मैक्सिको था। हर तरफ बर्फ जमी थी और पर्सी को चिंता हो रही थी कि वह किस प्रकार एनाबेथ और आर्टेमिस को बचाएगा। उसे यह काम विंटर सॉलिस से पहले ही कर लेना था और अब सिर्फ चार ही दिन बचे थे। वहीं उन्हें एक कॉफ़ी शॉप और एक डिपार्टमेंटल स्टोर दिखता है, पर वहाँ कोई भी बस या टैक्सी स्टैंड नहीं था। वह आगे कैसे जाएंगे यह बताना बहुत मुश्किल था। डिपार्टमेंटल स्टोर के आदमी ने बताया कि यहाँ से लगभग एक घंटे के रास्ते पर उन्हें टैक्सी मिल सकती है, पर वो पैसे बहुत लेगा। थालिया टैक्सी लेने के लिए निकल पड़ती है। पर्सी स्टोर से रबर का एक चूहा खरीदता है और वो बियांका के साथ वहीं रुकता है। वह देखता है कि बियांका पहले से ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस कर रही थी। कुछ ही दूरी पर ग्रोवर और जोई कॉफ़ी शॉप से खाने का सामान लेकर आते हैं। बियांका बताती है कि उसकी माँ मॉर्टल थी और वह बहुत पहले ही मर चुकी। फिर एक वकील उन्हें खर्च के पैसे देता था और वो दोनों स्कूल में पढ़ते थे। फिर एक बार एक दूसरा वकील आया जो उन्हें वेस्टओवर हॉल लेकर गया। वो कहानी जो बता रही थी वो बहुत ही अजीब थी, पर क्योंकि बियांका और निको हाफ ब्लड्स थे इसलिए उनकी ज़िंदगी आसान नहीं थी। सारे कॉफ़ी पी रहे थे कि अचानक ग्रोवर बर्फ की तरह जम जाता है और एक गर्म हवा का झोंका उनके पास से गुजरता है, जैसे वसंत के समा हवा चलती हो, बिल्कुल वैसे ही।
और तभी उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है जो उन्हें चेतावनी दे रही थी। और रबर का वो चूहा जो पर्सी ने खरीदा था वो अचानक जिंदा हो जाता है और जंगल में भाग जाता है और ग्रोवर बेहोश होकर गिर जाता है। उधर से थालिया भागते हुए आती है। वो बताती है कि रास्ते में उसे दो स्केलेटन वॉरियर्स दिखे जो सूंघते हुए उनका पीछा करते हुए यहाँ तक आ पहुंचे हैं। वो सारे सतर्क हो जाते हैं, पर ग्रोवर वो तो अभी तक बेहोश पड़ा था। तभी वहाँ और अधिक स्केलेटन वॉरियर्स आने लगते हैं और ग्रोवर बेहोशी में बड़बड़ाता है, वो आ रहा है, वो आ रहा है, एक गिफ्ट जंगलों से आ रहा है। पर उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं देता, कोई समझ नहीं पाता। तभी वो स्केलेटन वॉरियर्स इन सब पर हमला कर देते हैं। इन्हें ग्रोवर की भी रक्षा करनी थी क्योंकि अभी तक वह बेहोश था। वो स्केलेटन्स अब गोलियां चलाने लगते हैं, पर पर्सी ने जो नीमियन शेर का कोट पहना हुआ था वह बुलेट प्रूफ था। उन स्केलेटन्स को हराना बहुत मुश्किल था। तभी वह बहुत तेज की एक गर्जना होती है और एक बहुत बड़ा सा जंगली सुअर उन स्केलेटन वॉरियर्स को हवा में उछाल देता है और वे पहाड़ों पर गिर के चकनाचूर हो जाते हैं, पर मरते नहीं हैं। ये वही गिफ्ट था जिसकी बात ग्रोवर कर रहा था और एक बात पर निश्चित था कि जंगल के पैन गॉड ने उसकी मदद की है। ये वही पैन गॉड हैं जिनकी खोज में कई सटायर निकले और लापता हो गए और ग्रोवर की ज़िंदगी का उद्देश्य उन्हें ढूंढना है। पर वह जंगली सुअर अब पर्सी और उनके दोस्तों की तरफ दौड़ता है। पर ग्रोवर अपनी पाइप पर एक मधुर धुन बजाता है और एक सेब हवा में उछालता है। वह जंगली सुअर के आगे सेब उछलने लगता है और वह मंत्र मुग्ध हो जाता है। वह सेब उसकी नाक के ऊपर उछलता रहता है जैसे किसी कार की स्टीयरिंग हो। और ग्रोवर कहता है कि वे सब इस सुअर पे बैठकर आगे का सफ़र तय करेंगे और वे सारे उस पर बैठ जाते हैं और पश्चिम की ओर चल देते हैं। कुछ देर तक वह जंगली सुअर की सवारी करने के बाद वो सारे एक पहाड़ी इलाके में पहुंचते हैं। ग्रोवर अकाउंट्स निकालता है जो कि ओक ट्री के फल होते हैं और उन्हें ज़मीन पर फेंकता है जिससे आगे जाने का रास्ता मिले। तो उन्हें मालूम पड़ता है कि उन्हें उस पहाड़ी पर जाना है जहां बहुत सारा कबाड़ पड़ा है। पर बहुत रात हो चुकी थी, इसलिए सारे स्लीपिंग बैग्स निकालकर वहीं सो जाते हैं।
वहाँ वो सारे आकाश में फैले असंख्य तारों की बातें करते हैं। और बियांका से पर्सी पूछता है कि क्या जिस जगह बियांका अपने भाई निक के साथ बचपन में ठहरी थी, उस जगह का नाम लोटस कसीनो है। बियांका इसका जवाब हाँ में देती है। पार्ट टू में इस होटल का जिक्र है, जहाँ पर सालों तक रुकने पर भी समय का आभास नहीं होता और लगता है कि कुछ ही समय बीता है। दरअसल बियांका और निको हेडीज के बच्चे थे और उनकी रक्षा करने के लिए उन्हें इस मायावी होटल में ठहराया गया था, जिसमें बियांका अपने भाई के साथ सुरक्षित थी। वो दोनों सालों तक इसी होटल में रुके, पर ना ही उनकी उम्र बढ़ी और ना ही इसकी जानकारी उन्हें हुई। इस तरह से सत्तर साल बीत चुके थे। तभी अंधेरे को चीरती हुई एक कार वहां आती है और कार से गॉड एरीज उतरते हैं, यानी युद्ध के देवता। उनका पर्सी के साथ रिश्ता ठीक नहीं है और वो अकेले में पर्सी को मिलना चाहते हैं। वो किसी से पर्सी को मिलवाना चाहते थे। वो थी गॉडेस ऑफ लव, जिनका एरीज के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था। वो इतनी खूबसूरत थी कि पर्सी उन्हें देख के सब कुछ भूल जाता है। वो बताती हैं कि पर्सी को सिर्फ एनाबेथ को बचाने की सोचनी चाहिए और किसी के बारे में नहीं, क्योंकि वो एनाबेथ से प्यार करता है। और वो उससे बताती हैं कि जो पहाड़ी आगे है जिस पर उन्हें चढ़कर जाना है, वो उनके हस्बैंड हिफेसिटस की है और वो सारा सामान जो उस पहाड़ी पे पड़ा है वो देवताओं का श्रापित सामान है जो यहाँ फेंक दिया गया है। अब पर्सी को ध्यान रखना है कि कोई भी वह सामान उठाने की कोशिश ना करे। अगले दिन सारे उस पहाड़ी पे चढ़ जाते हैं। उस पर पुराने रेफ्रिजरेटर से लेकर कंप्यूटर मॉनिटर, सिल्वर और गोल्ड की ज्वेलरी और बहुत सारा सामान था। यहाँ पर प्रियंका से एक गलती हो जाती है। वह एक छोटा सा खिलौना उठा लेती है जिसकी शक्ल हेडीज यानी पाताल लोक के राजा हेडीज से मिलती थी। वह यह खिलौना अपने छोटे भाई निको को देना चाहती थी। जैसे ही सारे इस पहाड़ी से उतरते हैं तो उनका सामना एक मॉन्स्टर से होता है। अगर कोई इस गलती से इस पहाड़ी से सामान चुरा लेता था तो वो मॉन्स्टर उसे आगे जाने नहीं देता था। वो पुराने मेटल से बना हुआ था और इसे हेफेस्टस ने बनाया था, जो कि मशीन बनाने में माहिर था। और ये मॉन्स्टर तभी हमला करता था अगर कोई उस पहाड़ी से कोई सामान चोरी करता था। उसे हराना बहुत मुश्किल था, पर बियांका उसे मारने के लिए उस राक्षस के अंदर उसके पैरों के रास्ते से घुस जाती है और उसे अंदर जाकर उसके सिस्टम में एरर कर देती है, जिससे एक जोरदार धमाका होता है और वह मॉन्स्टर गिरकर टुकड़े टुकड़े हो जाता है। पर उस मॉन्स्टर के साथ ही बियांका भी मारी जाती है।
तब उनको वो प्रोफेसी याद आती है, one shall be lost in the land without rain. तभी सब ध्यान देते हैं कि वे सारे तो एक रेगिस्तान में थे और यहाँ पर उनको अपने एक साथी से बिछड़ना पड़ता है। सारे बहुत दुखी हो जाते हैं और इन सब का जिम्मेदार पर्सी खुद को मान रहा था, क्योंकि वह खुद उस राक्षस के अंदर जाना चाहता था, पर बियांका चली गई। अगले दिन उन्हें एक ट्रक मिलता है जिस पर बैठ के वो सारे आगे जाते हैं। वो स्केलेटन वॉरियर्स अभी भी उनका पीछा कर रहे थे। वो मरे नहीं थे, असल में वो मर ही नहीं सकते थे। उस ट्रक पर बैठ के वो सब एक रिवर कैनियन के पास पहुंचते हैं, जहां पर ट्रक का फ्यूल खत्म हो जाता है। झरना तेज गति से बह रहा था। पर्सी एक सोने का सिक्का यानी गोल्डन ड्रैक्मा हवा में उछालता है और दो नाव मांगता है और वे सारे पानी के रास्ते ऊपर की ओर चल देते हैं। पर जोई बियांका के बारे में सोचकर बहुत दुखी थी, क्योंकि उसी ने बियांका को इस क्वेस्ट पर चलने के लिए मजबूर किया था। यहाँ पर्सी जोई को बताता है कि उसने एक रात सपना देखा कि जो तलवार रेप्टाइट उसके पास है, जो उसके पिता की है, वह जोई ने जादू से अपने बालों की क्लिप से बनाई थी और शायद वह तलवार श्रापित थी। जोई पर्सी को बताती है कि वो पांच बहनें हैं और उनकी माँ गॉडेस ऑफ वाटर थी। उसकी चार बहनें पश्चिम में एक बगीचे में रहती हैं जहाँ गोल्डन एप्पल ट्री है। उस पेड़ की रक्षा के लिए एक ड्रैगन रहता है। वह गोल्डन एप्पल जो खा लेता है वह अमर हो जाता है। लेकिन जोई को उस गोल्डन एप्पल ट्री गार्डन से बाहर निकाल दिया गया और सारे उसे भूल चुके हैं। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि जोई ने एक बार एक हीरो की मदद की थी। जोई ने उसे वह ट्रिक बताई थी कि किस तरह उस गार्डन से गोल्डन एप्पल चुराया जा सकता था। उसने एप्पल तो चुरा लिया और जोई का नाम तक नहीं लिया और उस हीरो ने सारा श्रेय खुद को ही दिया। जोई ने अपने पिता के साथ गद्दारी की थी, इसलिए उसे अपने परिवार से निष्कासित कर दिया गया। तभी अचानक नाव रुक जाती है क्योंकि आगे नदी का रास्ता बंद था और सामने एक बड़ा सा फुटबॉल के मैदान के बराबर डैम था। डैम बहुत बड़ा था और लोग उस पर चलते चींटियों से लग रहे थे। डैम के दूसरे तरफ एक क्लिफ पर दो स्टैचूज खड़े थे। उन स्टैचूज के दो पंख थे। थालिया बताती है कि ये उसके पिता ज़्यूस को गॉडेस एथेना ने गिफ्ट किया था। हर तरफ टूरिस्ट थे और वे उस स्टैचू के पास आते और उसके पैर के अंगूठे को रगड़ते, कहते इससे गुड लक आता है। सारे आपस में बात करने लगते हैं। तभी पर्सी को कुछ आवाज़ आती है।
वो उस आवाज़ के पीछे चल देता है। वह वही सरपेंट काउ बेसी थी जिसकी मदद पर्सी ने समुद्र में जाकर की थी, पर वो यहाँ इतनी दूर कैसे आ गई? वह लगभग दस मीटर नीचे एक लेक में थी। पर्सी उसकी भाषा तो नहीं समझ पा रहा था, पर ऐसा लग रहा था कि वो किसी खतरे की चेतावनी देने आई है। पर्सी आश्चर्यचकित था कि समुद्र में हजारों किलोमीटर दूर बेसी आखिर आई कैसे। बेसी पर्सी को इशारा करती है कि वह जल्दी करे। अब पर्सी समझ भी जाता है कि खतरा बहुत पास है। तभी पर्सी देखता है कि दो स्केलेटन वॉरियर्स उसकी तरफ चले आ रहे हैं। वह बड़ी मुश्किलों से उनसे बचता है, पर अब तो स्केलेटन वॉरियर्स हर तरफ से आते ही जा रहे थे। उनसे बचना लगभग नामुमकिन होता जा रहा था। पर्सी उसके सारे दोस्त उन्हीं स्टैचूज के पास आ जाते हैं जो ज़्यूस के प्रतीकात्मक चिन्ह थे, और उनसे हाथ जोड़कर मदद मांगते हैं। थालिया अपने पिता से मदद मांगती है। तभी एक आश्चर्यचकित करने वाली घटना होती है और वे स्टैचूज वे जीवित हो जाते हैं। एक स्टैचू थालिया और पर्सी को पकड़ता है और दूसरा जोई और ग्रोवर को, और देखते देखते वे सारे आकाश में उड़ने लगते हैं और वो स्केलेटल वॉरियर्स पीछे जमीन पर ही छूट जाते हैं। वे स्टैचूज इतनी तेजी से उड़ते जाते थे कि ऊंचे ऊंचे पहाड़, जमीन, खेत सब तेजी से पीछे छूट रहे थे। अब वे सैन फ्रांसिस्को शहर के ऊपर से उड़ रहे थे। तभी पर्सी के मन में ख्याल आता है कि एनाबेथ और आर्टेमिस यहीं कहीं होंगी और जल्द से जल्द उन्हें बचाना होगा। पर्सी याद करता है कि भविष्यवाणी में बताया गया था कि उन्हें एक कोई रास्ता दिखाएगा, पर वो कौन था पर्सी के समझ में नहीं आ रहा था। वह कोई मिस्टीरियस मॉन्स्टर था जिसके कारण ओलंपस शहर में अशांति थी, जिसके कारण भगवान परेशान थे, और उनके लिए अब यह जानना बहुत ज़रूरी था कि आखिर वह मिस्टीरियस मॉन्स्टर था कौन। ग्रोवर याद दिलाता है कि अपोलो ने पर्सी को बताया था कि वो नीरियस को ढूंढे, एक बूढ़ा आदमी जो बहुत कुछ जानता है। यह काम पर्सी को सौंपा जाता है और बीच के किनारे ढूंढते हुए उसे एक बूढ़ा आदमी मिल भी जाता है। उसमें से मछलियों जैसी महक आ रही थी। पर्सी उससे पूछता है कि उसके पास क्या इंफॉर्मेशन है, तो नीरियस अपने को पर्सी की पकड़ से छुड़ाते हुए समुद्र में कूद जाता है। पर्सी भी उसके पीछे कूदता है, तो नीरियस अपना रूप बदल के एक सील में बन जाता है और फिर वेल मछली में, पर पर्सी उसका पीछा नहीं छोड़ता।
अंत में नीरियस बताता है कि वो मिस्टीरियस मॉन्स्टर जिसे पर्सी ढूंढ रहा है वो यहीं है, इसी समुद्र में। और वो मॉन्स्टर थी बेसी, वही सरपेंट काऊ जिसकी पर्सी ने मदद की थी। तभी देखते देखते नीरियस एक गोल्ड फिश का रूप लेके समुद्र में खो जाता है। पर्सी को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उसकी प्यारी सी बेसी एक मॉन्स्टर जो कि ओलंपस शहर में अशांति का कारण हो, कैसे हो सकती है। तभी ग्रोवर बताता है कि वह जानवरों की भाषा समझ सकता है। वह बताता है कि बेसी का नाम ओफियोटॉरस है और जोई कहती है कि वो इसके पीछे की कहानी जानती है। ये हजारों साल पुरानी बात है जब इसी तरह के एक जीव ने जन्म लिया था और तब एक भविष्यवाणी हुई थी कि जो कोई भी इसकी बलि देकर उसे आग में जला देगा उसे बहुत सी शक्तियां मिलेंगी, पर ये शक्तियां काली शक्तियां होंगी और उसमें वो ताकत आ जाएगी कि वो देवताओं का विनाश कर सके। बहुत वर्ष पहले जब ओफियोटॉरस का जन्म हुआ था तब ज़्यूस ने एक ईगल को भेज के उसकी बलि होने से बचा लिया था। अब तीन हजार सालों के बाद फिर से ओफियोटॉरस का जन्म हुआ है। सारे बातें करने में बिजी हो जाते हैं कि तभी वहाँ डॉक्टर थॉर्न अपने सैनिकों के साथ आ जाते हैं। वह बताता है कि सालों पहले देवताओं ने उसे पर्शिया भेज दिया था। वह जंगलों में छुपते खाने की तलाश करते समय बिताता रहा। ना ही उसे कोई जानता है, ना ही उसकी बहादुरी की कहानियों में उसका जिक्र है। पर आज आज वो इन हाफ ब्लड बच्चों को खाकर टाइटन से तारीफ पाएगा। इस समय पर्सी को किसी भी तरह बेसी को बचाना था, पर डेढ़ सौ क्विंटल की बरसी, उसको कैसे बचाया जाए, उसे कहाँ लेकर जाएं? डॉक्टर थॉर्न थालिया को बताता है कि उसे जल्दी से इस बेसी की बलि दे के उसे आग में जला देना चाहिए और इसीलिए थालिया को लॉर्ड क्रोनोस ने जीवित किया था। अब कुछ ही दिनों में थालिया जब सोलह साल की पूरी हो जाएगी तब वह ओलंपस से देवताओं को बाहर फेंक सकती है। पर आश्चर्य करने वाली बात तो यह थी कि थालिया डॉक्टर थॉर्न की बातों को ध्यान से सुनने लगती है। डॉक्टर थॉर्न कहता है कि वह ल्यूक के साथ फिर से हो सकती है। उसके पिता ज़्यूस ने वैसे भी थालिया के लिए किया ही क्या था, वो तो उसे अकेला छोड़कर चले गए थे। वो तो थालिया की परवाह करते ही नहीं है। अब वक्त आ गया है जब थालिया अपना बदला ले सके। तभी पर्सी चिल्लाता है, थालिया उसकी बातें मत सुनो, तुम्हारे पिता ने हमेशा से तुम्हारी मदद की है। पर थालिया उसने तो अपने भाले को हाथ में ले लिया। तभी ग्रोवर ने अपनी पाइप से ऐसी धुन बजाई कि थालिया वापस से अपने होश में आ गई। जोई ने डॉक्टर थॉर्न के सिपाहियों पर हमला कर दिया और सभी एक शॉप में जाकर छुप गए। तभी पर्सी को वहां पानी का छोटा सा फाउंटेन दिखा। उसमें एक गोल्डन ड्रैकमा हवा में उछाला, जिससे कि वो हाफ ब्लड कैंप से कम्युनिकेट कर सके। एक धुंध में डॉक्टर डी प्रकट होते हैं, पर वो पर्सी की मदद करने में इंटरेस्टेड नहीं दिख रहे थे। पर्सी उनसे कहता है कि वह कायरॉन को बुला दे, वह उनसे बात करना चाहता है, पर मिस्टर डी वो तो ग्रेप जूस पीने में मगन थे। पर्सी उनसे फिर से मदद मांगता है और कनेक्शन टूट जाता है। सारे मैंटिकॉर और उसके सिपाही हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, पर तभी कुछ अजीब सा होता है, जैसे वो सारे मदमस्त हो जाते हैं, जैसे शराब पीकर एक शराबी हो जाता है, और मैंटिकॉर के उनके सिपाही शराब में धुत पागलों सा बर्ताव करने लगते हैं। डॉक्टर डी यानी गॉड ऑफ वाइन्स ने उनकी मदद कर ही दी थी और अब पर्सी को मौका मिलता है कि वह किसी तरह बेसी की मदद करे और वह निश्चय करता है कि वह बेसी को ग्रोवर के साथ कैंप में वापस भेज देगा। तभी मिस्टर डी फिर से प्रकट होते हैं और पर्सी उनसे इजाज़त मांगता है कि वह क्या बेसी को कैंप में भेज दे, तो वह कहते हैं कि जोई यह कर सकती है। सब जोई की तरफ देखने लगते हैं। जोई का चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया होता है। वह दूर उस पहाड़ी की ओर इशारा करती है जो बहुत ऊंची थी और बादलों के पार जा रही थी। वो बताती है कि उसका परिवार वहीं पर है, वो गार्डन जिसमें वो गोल्डन एप्पल है, जहां उसकी बहनें रहती हैं। उसे घर जाना होगा। जोई कहती है कि उन्हें जल्दी वहां पहुंचना होगा, शाम ढलने से पहले। तो और उस बगीचे में सिर्फ शाम को ही जाया जा सकता है और अगले ही दिन तो विंटर सॉलिस था। अगर आज के दिन वो काम नहीं कर पाएंगे तो फिर एनाबेथ को बचाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बेसी उनके साथ ही थी। जहां भी पानी का सोर्स होता था बेसी उसमें प्रकट हो जाती थी। पर्सी बेसी को ग्रोवर के साथ कैंप भेजने का फैसला करता है, क्योंकि ग्रोवर उसकी भाषा समझ सकता था। पर ऐसा करने के लिए पर्सी को अपनी किसी बहुत महत्वपूर्ण चीज का सेक्रीफाइस करना होगा। सब उससे कहते हैं कि वह जो नीमियन कोट जो उसने पहन रखा है, जो शेर की खाल से बना था, वह उसकी भेंट चढ़ा दे। वह समुद्र में अपना कोट फेंकता है और अपने पिता से मदद मांगता है और ग्रोवर बेसी के साथ चला जाता है। अब सबको चिंता होती है कि इतनी जल्दी इतनी दूर उस माउंटेन पर कैसे पहुंचा जाए जिस पर आर्टेमिस और एनाबेथ थे।
इसके लिए एनाबेथ के पिता प्रोफेसर चेस से मदद ली जाती है। वो वहीं पर रहते थे। उनके पास एक बाइप्लेन भी था जिसमें सिर्फ दो लोग बैठ सकते थे, इसलिए वे तीनों प्रोफेसर चेस की कार लेके चले जाते हैं। प्रोफेसर चेस साइंस में बहुत रुचि लेते थे और शायद यही कारण था कि गॉडेस एथेना ने, जो बुद्धि की देवी हैं, उनमें इतना इंटरेस्ट लिया था और वो एनाबेथ की मॉम थी। वो उनकी इन्हीं खूबियों से आकर्षित हुई होंगी। वे सारे माउंटेन ऑफ डिस्पेयर तक पहुंच जाते हैं। पर्सी फिर से जोई से पूछता है कि उस माउंटेन को माउंटेन ऑफ डिस्पेयर क्यों कहते हैं। इस पर जोई बताती है कि जब देवताओं और टाइटन्स के बीच युद्ध हुआ था तब कई टाइटन्स को सजा मिली थी और वे यहीं बंदी बना लिए गए थे और क्रोनोस के टुकड़े करके उसे पाताल लोक की गहराइयों में डाल दिया गया था। क्रोनोस का दाहिना हाथ, उसका जनरल, यहीं कैद किया गया था। तभी पर्सी ऊपर देखता है कि पहाड़ के ऊपर जैसे चक्रवाती तूफान घूम रहा हो। पर्सी देखता है वहीं समुद्र के पास ल्यूक की शिप भी खड़ी थी। तभी बहुत जोरों का धमाका होता है और प्रोफेसर चेस की कार एक्सप्लोड कर जाती है और उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। थालिया समझती है कि उसके पिता ज़्यूस ने उसे मारने के लिए किया है, क्योंकि भविष्यवाणी में लिखा था, one shall be lost by the parents hand. पर जोई कहती कि नहीं, ये ज़्यूस का लाइटनिंग बोल्ट नहीं था, बल्कि शायद क्रोनोस ये सब कर रहा था। आगे सारे पैदल चलते हुए उस माउंटेन की टॉप पर पहुंचते हैं, जहां बहुत ही खूबसूरत सा बागीचा था। बस एक ही चीज़ उसको डरावना बना रही थी, वह था वो ड्रैगन जो उस गोल्डन एप्पल ट्री की रक्षा कर रहा था। ये वही गोल्डन एप्पल्स थे जो अमरता का वरदान देते थे, और यही एप्पल ज़्यूस ने अपनी पत्नी हीरा को उनकी शादी के तोहफे के रूप में दिया था। वह ड्रैगन, उसकी बॉडी एक रॉकेट जितनी मोटी थी और उसके हजारों सर थे, जैसे कई सांपों को एक साथ बांध दिया गया हो। वह सो रहा था। पास से ही बहुत मधुर गाने की आवाज़ आ रही थी। वो गाना चार लड़कियां गा रही थीं जिनकी शक्ल जोई से बहुत मिलती जुलती थी। जब उन्होंने जोई को देखा तो वे सारी गुस्से से भर गईं और उसे वहां से जाने को कहा, पर वो बिना आर्टेमिस और एनाबेथ को लिए जाने वाले नहीं थे। जोई ने बहुत मिन्नतें की कि वे उन्हें आगे जाने दें, पर वो नहीं मानी और ड्रैगन जाग गया। उसने अपना मुंह खोला जो एसिड जैसा महक रहा था, पर जोई ने बहुत ही मधुर आवाज में उससे बात की और ड्रैगन मंत्र मुग्ध हो गया। बाकी सारे आगे गए। आगे एक संकरा रास्ता था जो पर्वत की चोटी तक पहुंचता था। सारे भागते हुए आगे बढ़ते गए। ड्रैगन ने पीछा भी किया, पर अब वे उसकी पहुंच से दूर निकल चुके थे।
पर्वत की चोटी पर काले ग्रेनाइट के बड़े बड़े टूटे फूटे टुकड़े थे, जैसे पहले वो कोई महल रहा हो। जोई ने बताया कि यह एटलस का माउंटेन है। ये वही जगह है जहाँ धरती से आकाश मिलता है और आकाश का सारा भार उठाए एटलस वहाँ रहता है। सारे आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि वह भार एटलस नहीं उठाए हुए है, बल्कि एक बारह साल की लड़की ने पूरे आकाश का बोझ अपनी पीठ पे उठाया हुआ है और उसके पैरों में जंजीरें थीं। ये बिल्कुल वैसा ही दृश्य था जैसा पर्सी ने सपने में देखा था। हाँ, वो आर्टेमिस थी। जोई आर्टेमिस की तरफ दौड़ती है तो आर्टेमिस कहती है कि ये एक जाल है और वे वहां से भाग जाएं। तभी पीछे से वही लंबा चौड़ा जनरल आता है जिसे पर्सी ने हिस्ट्री म्यूजियम में देखा था, जो क्रोनोस का दाहिना हाथ था। उसके बगल में ल्यूक खड़ा था और साथ में एनाबेथ। ल्यूक ने अपनी तलवार एनाबेथ की गर्दन पर रख रखी थी। तभी वह जनरल बताता है कि वही एटलस है, एक टाइटन, और सारे देवता उससे डरते हैं। जोई बताती है कि एटलस उसके पिता हैं। आर्टेमिस आकाश का सारा बोझ उठा नहीं पा रही थी। पर्सी समझ नहीं पा रहा था कि आखिर आर्टेमिस आकाश का बोझ क्यों उठा रही है, वो उसे छोड़ क्यों नहीं देती। <laughs> तब एटलस उस पर हंसता है और कहता है, अगर ऐसा हुआ तो धरती आकाश के बोझ से दबकर चकनाचूर हो जाएगी और सब तबाह हो जाएगा। एटलस हजारों सालों से वह बोझ उठाए हुए है, पर उसने एक चाल चली और ल्यूक को वह बोझ दे दिया, जिसने ल्यूक लगभग मर ही जाता। पर तभी डॉक्टर थॉन एनाबेथ को वहां ले आए और ल्यूक ने धोखे से वह बोझ एनाबेथ पे डाल दिया और फिर एनाबेथ को बचाने के लिए आर्टेमिस ने यह बोझ उठा लिया। ल्यूक थालिया से कहता है कि वे उसकी मदद कर सकती है, जिससे क्रोनोस अपना सारा साम्राज्य वापस से स्थापित कर सकता है। इसके लिए सिर्फ उसे एक काम करना है, उसे बेसी को मार देना है और ओलंपस से भगवान का राज्य खत्म कर देना होगा, जिससे शैतानों का राज स्थापित हो सके। थालिया ल्यूक को आप अलग देखती रहती है, पर तभी सारे मिलकर ल्यूक पर हमला कर देते हैं। ल्यूक और थालिया में युद्ध छिड़ जाता है। उधर पर्सी एटलस को युद्ध के लिए ललकारता है, पर तभी उसे लॉर्ड एरीज का वो श्राप याद आ जाता है जो उसे समुद्र तट पे दिया गया था। जब तुम्हें अपनी तलवार की सबसे अधिक ज़रूरत होगी तभी वो तुम्हारा साथ नहीं देगी।
पर्सी बर्फ की तरह जम जाता है, उसके हाथों से तलवार छूट जाती है। एटलस पर्सी को मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर जोई एटलस यानी अपने पिता पर हमला कर देती है। वह पर्सी को बचा लेती है और तभी पर्सी को यह भविष्यवाणी याद आती है कि किसी एक को टाइटन के श्राप को उठाना पड़ेगा। और पर्सी निश्चित करता है कि आर्टेमिस के कंधों से वो उस टाइटन के कर्ज को अपने कंधे पर ले लेगा, आकाश का सारा भार उठाएगा। आर्टेमिस पर्सी से कहती है कि इस भार को सहन करना बहुत कठिन है और पर्सी ऐसा नहीं कर पाएगा। पर पर्सी जानता था कि एरीज के श्राप के कारण वह एटलस से लड़ नहीं सकता और जोई की जान खतरे में है। आर्टेमिस ही जोई की मदद कर सकती है। अंत में आर्टेमिस पर्सी को वह भार दे देती है। पर्सी को ऐसा लगता है मानो उसकी हड्डियां पिघली जा रही हों, पर वह हार नहीं मान सकता था। बियांका ने इस क्वेस्ट के लिए अपनी जान दे दी थी। आर्टेमिस एटलस के साथ युद्ध करने लगती है। वह एक शेरनी की तरह लड़ रही थी। उधर थालिया और ल्यूक में घमासान युद्ध चल रहा था। जोई ने भी अपने पिता पर बाणों से वर्षा करनी शुरू कर दी थी। एटलस थालिया को मारने ही वाला था जब जोई अपना भाला एटलस के सर पे गाड़ देती है और एटलस जोई को पहाड़ी के नीचे ढकेल देता है। थालिया एटलस को धक्का देती है और एटलस तेजी से पर्सी की तरफ आ रहा था। पर्सी मौके का फायदा उठाता है और धीरे से आकाश का सारा भार छोड़ देता है और वो सारा भार वापस से एटलस के ऊपर आ जाता है। एटलस जोरों से चिल्लाता है, नहीं, फिर से नहीं। पर तब तक एटलस अपने ही बिछाए जाल में खुद फंस गया था। उधर थालिया और ल्यूक में युद्ध में ल्यूक पहाड़ी से नीचे गिर जाता है और पत्थरों पर गिर जाता है। वह हिल नहीं रहा था। एटलस जोरों से सबको बद्दुआ दे रहा था क्योंकि एक बार फिर से आकाश का सारा बोझ उठाने के लिए वह मजबूर हो गया था जो वो हजारों सालों से उठा रहा था। सारे जोई को ढूंढने पहाड़ी से नीचे जाना चाहते हैं, पर वहां तो क्रोनोस की आर्मी मौजूद थी जो आगे की तरफ बढ़ रही थी। वहां जाना खतरे से खाली नहीं था। तभी जूम की आवाज आती है और एनाबेथ के पिता डॉक्टर चेज उन्हें बचाने के लिए अपने एंटीक प्लेन में आते हैं। वे सारे वहां से बच के निकल जाते हैं और पीछे रह जाती है हमला करने को तैयार क्रोनोस की सेना और एटलस। पर जोई को अपने पिता के हाथों मरना लिखा था और इस तरह से वो आखिरी भविष्यवाणी भी पूरी हो जाती है। अब सारे ओलंपस पहुंचते हैं जहां ये फैसला होना था कि क्या बेसी और हाफ ब्लड्स को मार देना चाहिए, क्योंकि वे भगवान के लिए लगातार खतरा साबित होते जा रहे थे।
इसके लिए सारे ग्रीक गॉड्स आपस में वार्तालाप करते हैं और फिर एक निष्कर्ष पर आते हैं कि आर्टेमिस और उसका भाई अपोलो शक्तिशाली मॉन्स्टर्स को मार गिराएंगे। गॉडेस एथीना इस बात का विशेष ध्यान रखेंगी कि कोई भी टाइटन अपनी कैद से छूट न जाए। गॉड पोसाइडन ल्यूक की शिप एंड्रोमेडा को डुबाकर सारे क्रोनोस के सैनिकों का अंत करेंगे और बेसी को मार दिया जाएगा। ओफियोटॉरस बेसी को मार कर ही ओलंपस में शांति स्थापित की जा सकती थी। यह सुनकर पर्सी परेशान हो जाता है और बेसी की जान बख्शने के लिए मांग करता है। अंत में बेसी को ओलंपस में ही जिंदा रखने का निर्णय लिया जाता है। थालिया आर्टेमिस के साथ हंटर बनने का फैसला लेकर सबको चौंका देती है और अंत में ओलंपस में एक शानदार पार्टी होती है और सब खूब मजा करते हैं। ओलंपस से लौटकर पर्सी अपनी मॉम को कॉल करता है और उसे पता चलता है कि उसकी मॉम का एक नया बॉयफ्रेंड है जो उनका प्रोफेसर है, मिस्टर ब्लोफिश, जिन्हें पर्सी मिस्टर ब्लोफिश कहकर चिढ़ाता था। सारे हाफ ब्लड कैंप आ जाते हैं। कैंप में शांति का वातावरण है, पर निको को पर्सी से बहुत नाराजगी है क्योंकि उसने उसकी बहन बियांका की रक्षा का वचन लिया था जो उसने तोड़ दिया। निको अपनी शक्तियां जान चुका है। वह जान चुका है कि वह पाताल लोक के देवता हेडीज की संतान है और वह गुस्से में बहुत तेज गर्जना करता है जिससे वहां लगी भगवान की मूर्तियां टूटकर गिर जाती हैं और ज़मीन फट जाती है और आग निकलने लगती है। और वह कहता है कि वह पर्सी से नफरत करता है और चिल्लाता हुआ जंगलों की तरफ भाग जाता है। उधर ग्रोवर उसे जब से क्वेस्ट पर कॉफ़ी पीते समय लॉर्ड पैन को महसूस करने की बात बताई, तब से सारे सैटर्स कॉफ़ी पीने लगे हैं। पर्सी निको को लेके बहुत चिंतित है कि कहीं क्रोनोस निको का गलत फायदा ना उठा ले और भगवानों का राज समाप्त करने के लिए उसका इस्तेमाल ना करे। एनाबेथ इस बात से बहुत खुश है कि उसके पिता उसकी मदद करने को आए थे। तभी ग्रोवर घबराया हुआ बाहर आता है और कहता है कि खुद लॉर्ड पैन ने उसे एक ऑर्डर दिया है, उसे एक सूटकेस ढूंढना है और उन्होंने कहा है मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अभी आप सुन रहे थे Percy Jackson and Titan's Curse का हिंदी में एक्सप्लेनेशन। यह एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आगे की कहानी सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye for now.